Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2007 में आई हुई horror thriller movie HANNIBAL RISING को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इस मूवी में आई हुई पहले दो पार्ट्स मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिए हैं और उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, तो आप उनको भी देख लेना। इस मूवी की शुरुआत होती है साल 1944 से लिथुआनिया को दिखाते हुए और हमारा जगह होता है लेक्टर का कैसल, जहाँ पे हम लेक्टर, उसकी बहन और उसकी मम्मा को इधर उधर भागते हुए देख पाते हैं, जो अपना सामान बांध के जर्मन ट्रूप्स को आते हुए देख के उनसे दूर भाग रहे होते हैं। आगे चल के वो लोग फैमिली के एक हंटिंग लॉन्च में जाके रिफ्यूज लेते हैं, क्योंकि उनका जो कैसल वाला घर होता है वहाँ पे जर्मन्स ने ऑक्यूपाई कर लिया होता है। आगे हमको छह सोल्जर्स को दिखाया जाता है जिनको एसएस ट्रूप को ज्वाइन करना होता है और उनके जनरल ने उनको चैलेंज किया हुआ होता है कि वो एक आदमी को गोली मार देंगे तभी वो ग्रुप को ज्वाइन कर पाएंगे, जो वो आगे चल के ऐसा कर भी देते हैं। आगे हमको वहाँ पे रशियन ट्रूप्स को दिखाया जाता है जो टैंक लेके वहीं पर आ गए होते हैं जहाँ पे लेक्टर की फैमिली रिफ्यूज ले रही होती है और वो उनको घर से बाहर आने को बोलते हैं। जब वो लोग वहाँ पे रेस्ट कर रहे होते हैं तब वो लोग उनसे पानी मांगते हैं कि तभी एक आदमी स्पॉट करता है जर्मन पायलट्स को ऊपर उड़ते हुए और उन दोनों ट्रूप्स के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। आगे चल के वो प्लेन क्रैश भी हो जाती है और सारे मारे जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ हैनिबल और उसकी बहन बचते हैं। जब लेक्टर कैसल को वो लोग ऑक्यूपाई कर चुके होते हैं तब वो छह सोल्जर सारी चीजें वहाँ पे जो होती हैं चुराने लायक वो सब चुरा रहे होते हैं और आगे चल के एसएस ग्रुप के जो जनरल है उसको गोली मार देता है उन छह लोग का जो लीडर होता है वो, जिसके बाद वो उसके पैसे जो आयरन क्रॉस होता है वो भी चुरा के वहां से सब भागते हैं। अब लॉज में अकेले हैनिबल और उसकी बहन बचती हैं जो अपने आप को प्रोटेक्ट करने की किसी तरह से कोशिश कर रहे होते हैं। जब उनके लॉज के बाहर बहुत सारे वुल्व्स आ जाते हैं जिसको किसी तरह से हैनिबल डरा के भगाता है कि अचानक कुछ ही सेकंड्स के बाद वो छह जर्मन सोल्जर्स उनके लॉज के अंदर आ जाते हैं और बच्चों को सरेंडर करने को बोल देते हैं। जैसे जैसे समय बीतता है वो सोल्जर्स प्लान कर रहे होते हैं उस एरिया को एस्केप करने का, जिनमें से दो सोल्जर्स उसके बाद बाहर जाते हैं खाना ढूंढने के लिए। जब वो लोग वापस आते हैं तो उनको सिर्फ खाने के लिए एक मरी हुई चिड़िया मिलती है और एक मैगेट से भरा हुआ रैकून, जिसके बाद जो उनका लीडर होता है ब्रूटस वो कच्चा ही खा जाता है बर्ड को, क्योंकि उसको बहुत ज्यादा भूख लगी होती है। थोड़ी देर के बाद वो छह सोल्जर्स रियलाइज करते हैं कि लॉज में कुछ खाने के लिए बचा ही नहीं है, तो वो लोग बच्चों की तरफ घूरने लगते हैं। अब आगे सीन शिफ्ट होता है आठ साल आगे का दिखाते हुए, जहाँ पे वॉर अब खत्म हो चुकी है और जो लेक्टर कैसल है उसको चेंज करके अब ऑर्फनेज बना दिया गया है। यहाँ पे हमको लेक्टर को दिखाया जाता है जो कुछ बोलता नहीं है क्योंकि जो उसके ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंसेस थे वॉर के उसके वजह से। लंच के टाइम पे एक बुली लेक्टर के पास आता है उसको परेशान करने के लिए, मगर लेक्टर खुद को डिफेंड कर देता है उस बुली का हाथ स्टैब करके, जिसके बाद उसको हेडमास्टर के ऑफिस में बुलाया जाता है जहाँ पे वो उसके लिए एम्पैथी फील करने की कोशिश कर रहा होता है। जब रात होती है तो लेक्टर को नाइटमेयर आता है लॉज में जो चीजें हुई हैं उस चीज को लेके, जिसको देख के वो एकदम से डर जाता है और उठ जाता है। जिसके बाद वहाँ पे बुली आके उसको जबरदस्ती डंजन वाले एरिया में जाके लॉक कर देता है। वहाँ पे उसको एक सीक्रेट पासवे मिलता है जहाँ से वो भाग जाता है। जब वो बुली वहाँ पे लेक्टर को चेक करने के लिए आता है अपने दोस्तों के साथ तो वहाँ पे एक ट्रैप पे उसका पैर फंस जाता है जो लेक्टर ने उसके लिए लगाया था।
आगे चल के लेक्टर सोवियत बॉर्डर्स के पास आता है, जहाँ पे वो ऑलमोस्ट पकड़ा जाता है, जब वो उस बॉर्डर को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा होता है। वो किसी तरह से एक आती हुई ट्रेन पे जाके चढ़ जाता है और वहाँ सेटल होके वो एनवेलप्स को चेक करता है जो वो अपने घर से लेकर आया था। और वो देख के डिसाइड करता है एनवेलप को कि वो अपने एक अमीर अंकल के घर जाएगा जो पेरिस में रहते हैं। जब वो एक बार उनके अंकल के घर पे पहुँचता है तो उसको वहाँ पे मालूम चलता है कि उसके अंकल को मरे हुए काफ़ी टाइम हो चुका है और वहाँ पे सिर्फ़ उसकी आंट बची हुई है। उस दिन रात में भी उसको अपनी बहन के बारे में नाइटमेयर्स आ रहे होते हैं और यहाँ पे उसकी आंट उसकी हेल्प करने की कोशिश करती है, मगर कोई फ़ायदा नहीं होता। आगे चल के उसकी आंट उसको फ्लावर अरेंजमेंट, पुराने जमाने के एंशियंट फाइटिंग के तरीके और कैसे स्वॉर्ड वेपनरी को यूज़ किया जाए वो सब सिखाने लगती है और इन सब के चलते वो धीरे धीरे अपने आप को रिलैक्स करता है और ओपन अप होने लगता है। एक दिन बुचर शॉप पे जब वो लोग होते हैं तो वहाँ पे एक बुचर बहुत ही गंदा सा कमेंट करता है उसकी आंट को लेके, मगर लेक्टर यहाँ पे अपनी आंट को डिफेंड करने के लिए जाता है और उस बंदे को अटैक कर देता है, मगर तभी वहाँ पे पुलिस आ जाती है। आगे चल के वो पुलिस वाला उसकी आंट को प्रॉमिस करता है कि वो बुचर को देख लेगा, मगर यहाँ पे लेक्टर वेंजेंस लेने के लिए तैयारी कर रहा होता है और वो एक कल्चरल मास्क अपने मुँह पे भी लगाता है। आगे हमको उस बुचर को दिखाया जाता है जो फिशिंग कर रहा होता है और लेक्टर उसके वापस लैंड पे आने का वेट करता है। आगे चल के बुचर और लेक्टर का कन्फ्रंटेशन होता है, जहाँ पे लेक्टर उसको अपोलोजाइज करने को बोलता है, मगर बुचर मना कर देता है। अब अपोलोजाइज नहीं करने के बाद पे लेक्टर उस पर अटैक कर देता है, पहले उसके टमी को स्लाइस करता है और फिर उसके आर्म को, जिसके बाद वो उसको डिकैपिटेट भी कर देता है और उसकी जो मछली होती है वो अपने साथ ले जाता है। आगे चल के वहाँ पे एक पुलिस इंस्पेक्टर आता है उस बुचर को इन्वेस्टिगेट करने के लिए और रियलाइज़ करता है कि बॉडी में से स्वॉर्ड को पॉलिश करने वाले ऑयल जैसी स्मेल आ रही है। वहाँ पे जब उसका कुक हैनिबल के लिए उसकी फ़िश को स्टीम कर रहा होता है तो उसको बताता है कि सबसे अच्छा पार्ट जो होता है किसी भी एनिमल या फ़िश का वो होता है उनका चीक्स। आगे चल के उसकी आंट एंसेस्ट्रल के ऑल्टर पे जाती है प्रे करने के लिए, जहाँ पे वो उस बुचर का सर रखा हुआ पाती है। यहाँ पे हैनिबल उसके पीछे ही होता है और वो अपने क्राइम के लिए कन्फेस भी करता है और वो ये भी बताता है कि उसने सैमुराई ब्लेड का इस्तेमाल करा है बुचर को मारने के लिए और वो ये भी बोलता है कि जो क्राइम है वो एक्चुअली क्राइम ऑफ़ पैशन है। तभी वहाँ अचानक वो इंस्पेक्टर आ जाता है लेक्टर को क्वेश्चन करने के लिए। उसको वहाँ पे क्वेश्चन किया जाता है लाई डिटेक्टर टेस्ट का इस्तेमाल करके, मगर वो उस चीज़ को पास कर जाता है क्योंकि वो किसी भी चीज़ पे रिएक्ट करता ही नहीं है। कुछ ही समय के बाद उस इंस्पेक्टर को बताया जाता है कि उस बुचर का सर पास के ही गेट पे मिला है और मालूम चलता है कि उसकी आंट ने एक्चुअली उसका सर वहाँ पे रखा था। आगे चल के उसकी आंट को ये भी मालूम चलता है कि उनके घर को ऑक्शन कर दिया जाएगा क्योंकि उनके फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है। आगे चल के हमको दिखाया जाता है कि लेक्टर को एक फ्रेंच मेडिकल स्कूल के अंदर एडमिशन मिल गया है और उसी स्कूल में उसको जॉब भी मिलती है जहाँ पे उसको बॉडीज को प्रिपेयर करना होता है। उसकी आंट यहाँ डिसाइड करती है कि वो उसके पढ़ाई को फंड करेंगी।
मगर अभी भी जब वो स्कूल में भी होता है, तब भी उसको अपनी बहन की मौत को लेके नाइटमेयर्स आते रहते हैं। आगे चल के वो अपनी आंट को भी बताता है कि उसकी बहन की जो मौत है वो उसको हॉन्ट करती है और उसको उन छह सोल्जर्स के नाम को जानना है बदला लेने के लिए। एक दिन लेक्टर काम कर रहा होता है जहाँ पे वो उसी इंस्पेक्टर को देखता है जहाँ पे वो एक नाजी क्रिमिनल को इंटेरोगेट करते हुए देख पाता है, जिसके अंदर सोडियम बायोपेंटल को डाला जाता है जिससे कि वो अपने पास की चीजों को याद कर सके। जिसके बाद लेक्टर उस केमिकल को खुद ही चुरा लेता है जिससे कि वो अपने पास्ट मेमोरी को याद करे। अपने घर पे वो इस चीज को इंजेक्ट करता है गाना सुनते हुए, जिसके बाद उसको याद आता है कि कैसे उनमें से एक सोल्जर ने ये कहा था कि उसकी बहन को निमोनिया है और इसीलिए उसको मार देना चाहिए। उसको ये भी याद आता है कि कैसे उसकी बहन को स्टोव पे बॉईल करा गया था। उसको आगे ये भी याद आता है कि कैसे एक सोल्जर सारे डॉग टैग्स को कलेक्ट कर रहा था, जिसके बाद उसको मार दिया था, क्योंकि एक रशियन ट्रूप ने वहां पे बॉम्बिंग कर दी थी, जिसकी वजह से लॉज का छत उसके ऊपर आके गिर गया था। और उसको ये भी याद आता है लास्ट में कि रशियंस ने उसको कैसे बचाया। यहाँ पे लेक्टर वापस लिथुआनिया आ जाता है सारी चीज को फिर से इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जहाँ पे उसको बोला जाता है कि वो अपना पासपोर्ट दिखाए वीसा चेक कराने के लिए। यहाँ पे उन छह में से एक सोल्जर अभी भी वहाँ पे बॉर्डर में काम कर रहा होता है और वो लेक्टर का नाम देखता है एंट्री लिस्ट में। तब तक लेक्टर जाता है उस पुराने वाले लॉज में क्लूज को ढूंढने के लिए, मगर पास में से ही वही इंस्पेक्टर जो बॉर्डर पे था वो उसको देख रहा होता है। वहाँ पे उसको उसकी माँ के पर्ल्स मिलते हैं, अपनी बहन के रिमेन्स मिलते हैं बाथटब के अंदर और डॉग टैग्स भी मिलते हैं। वो इंस्पेक्टर आगे चल के उस पे स्नीक अप करने की कोशिश करता है, मगर हैनिबल उसको नॉकआउट कर देता है। वो अपनी बहन के बोन्स को बरी करता है वुड्स में, जिसके बाद हमको दिखाया जाता है कि उसने उस आदमी को बांध रखा है पेड़ से। वो उससे पूछना स्टार्ट करता है कि बाकी सारे कहाँ पर है, मगर वो कुछ बताता नहीं, बस इतना बोलता है कि उनमें से एक सोल्जर कनाडा में है और बाकी सारे मारे गए हैं। इसके बाद हैनिबल इस्तेमाल करता है हॉर्स का उस आदमी को चोक करने के लिए, जिसकी वजह से वो फाइनली कन्फेस कर देता है कि वो सारे के सारे फ्रांस में हैं। जिसके बाद वो हॉर्स आगे मूव करने लगता है और जिसकी वजह से वो आदमी पूरा डिकैपिटेट हो जाता है और आगे उसका ब्लड पूरा स्प्लैश कर जाता है लेक्टर के मुंह के अंदर और फेस पे। और ये पहली बार होता है कि वो किसी का ब्लड टेस्ट किया है और उसको पसंद आ गया था। यहाँ पे थोड़ी देर के बाद वहाँ पुलिस आती है और उनको उसकी बॉडी मिलती है, जिसके अंदर से उसके चीक्स को कार्व आउट किया हुआ होता है। उन लोग को वहाँ पे मालूम चलता है कि शायद किसी ने उसको वहाँ पे पका के खाया है। जब लेक्टर वापस पेरिस जाता है तो उसको उसकी आंट उसके अपार्टमेंट में दिखाई देती है। वो उनको बताता है कि उसको सारे सोल्जर्स का मालूम चल गया है और वो सारे के सारे वहीं फ्रांस में हैं। अब वो दोनों मिलके एक रेस्टोरेंट में जाते हैं एक सोल्जर को लोकेट करने के लिए, मगर आगे चल के मालूम चलता है कि उस आदमी की एक बेटी है। वो नोटिस करता है कि उसकी बहन का जो ब्रेसलेट था उस बच्ची ने पहना हुआ है अपने हाथ में, जिसके बाद वो उस बच्ची को आवाज लगाता है। जब वो उसके पास आती है तब वो उसके पास एक डॉग टैग उसके अटैच कर देता है कपड़े में। जब वो आदमी अपनी बेटी को वापस बुलाता है तो उसको वो डॉग टैग दिखाई देता है और उसको देख के वो एकदम टेरिफाइड हो जाता है। यहाँ जाके सारे सोल्जर्स को लेक्टर के एग्जिस्टेंस का मालूम चल जाता है और वो सारे एक प्लान बनाते हैं। यहाँ पे वही आदमी दो और सोल्जर्स को बुलाता है जो अब लड़कियों को पिम्प आउट करा करते थे, उस काम में लगे हुए थे।
यहाँ पे वो लोग ऑर्डर करते हैं एक सोल्जर को कि वो पेरिस जाके और चीजें पता लगाए लेक्टर के बारे में। यहीं पे जो इंस्पेक्टर पहले उसको अक्यूज किया था उस बुचर को मारने के लिए, वो आ जाता है और वो लेक्टर के अपार्टमेंट में जाता है इन्वेस्टिगेट करने के लिए। और यहाँ पे वो रियलाइज करता है कि उस आदमी के मर्डर में वो इन्वॉल्व था जहाँ पे उसने उस हॉर्स की मदद ली थी उसको डिकैपिटेट करने में। इसके बाद वो उसके आंट के घर भी जाता है ये बताने के लिए कि लेक्टर इस चीज में इन्वॉल्व है और उसको ये भी बताता है कि उसको मालूम है कि लेक्टर इसमें इन्वॉल्व है। एक दिन जिस आदमी को भेजा होता है लेक्टर का पता लगाने के लिए, वो किसी तरह से लेक्टर के लैब में स्नीक इन कर जाता है। यहाँ पे लेक्टर को मालूम चल जाता है कि वो स्नीक इन किया है तो वो एक ट्रैप बनाता है, जिसके बाद वो आदमी लेक्टर को अटैक करने की कोशिश करता है, मगर लेक्टर उल्टा ही उसको इंजेक्ट कर देता है केमिकल से। जब उस आदमी को वापस से होश आता है तो वो अपने आप को एक टैंक के अंदर पाता है जिसमें कुछ तरह का लिक्विड भरा हुआ है। यहाँ पे लेक्टर उससे पूछता है ब्रूटस के लोकेशन के बारे में, जिसके बाद वो उसको वापस से टैंक के अंदर डाल के लॉक कर देता है, जिससे कि वहाँ पे वो डूब के मर जाए। तभी वहाँ पे वो इंस्पेक्टर भी आ जाता है और इस बार वो लेक्टर से फेस टू फेस होता है। वो उसको बताता है कि उसको मालूम है कि उसने उस आदमी के चीक्स निकाल के खाए हैं और उसने इसको भी मारा है, मगर उसके पास उतना एविडेंस नहीं होता है, इसलिए वो उसको बस वार्निंग दे के छोड़ देता है कि जिस आदमी को वो ढूंढ रहा है वो एक्चुअली में काफी फेमस हो चुका है अब और वो एक्स वॉर क्रिमिनल रह लिया है। मगर तब भी वो आदमी वांटेड के लिस्ट में आता है और वो इंस्पेक्टर खुद उसको अरेस्ट करना चाहता है, इसीलिए वो लेक्टर को अपने साथ पुलिस स्टेशन लेके जाता है, जिससे कि वो उसको एक डेपोजिशन के लिए रिकॉर्ड कर सके। वहाँ पे लेक्टर बताता है डेपोजिशन में कि कैसे उन छह सोल्जर्स ने उसकी बहन को मारा था और उसके बाद उनको खा लिया था। यहाँ पे सब सुनने के बाद इंस्पेक्टर बताता है कि वो उस आदमी को खुद लीगली अरेस्ट करेगा और अगर लेक्टर ने किसी को भी मारा फ्रांस में तो इस बदले में उसको अरेस्ट होना पड़ जाएगा। यहाँ पे वो इंस्पेक्टर अपने कॉलीग को बोलता है कि वो लेक्टर को फॉलो करे क्योंकि उसको मालूम है कि वो उसके पीछे जाएगा ही जाएगा, क्योंकि वो क्लिनिकली इंसेन है और इससे फॉलो करने की वजह से उन्हें उस आदमी का एक्चुअल लोकेशन पता चल जाएगा। घर पे वापस उसकी आंट यहाँ पे लेक्टर को कन्विंस करने की कोशिश कर रही होती है कि वो और किसी को ना मारे, मगर वो उल्टा बोलता है कि उसको सबसे बदला लेना है। आगे चल के लेक्टर किसी तरह से उस पुलिस जो उसको फॉलो कर रही होती है उसके नजरों से हट के वो अपने लैब में वापस जाता है, जहाँ पे जिस आदमी को उसने डुबाया था उसके रिमेन्स को वो डिस्ट्रॉय करता है और एक टाइम बॉम्ब भी बना देता है। उस बॉम्ब को लेके वो उस आदमी के घर जाता है जहाँ पे वो उसको प्लांट करता है। जब वो आदमी बाथ टब में होता है तब वहाँ पे लेक्टर जाता है स्टीम रूम के अंदर और उसको कन्फ्रंट करता है। जब लेक्टर उससे बात कर रहा होता है तब उनमें से एक लड़की जाती है और नोटिफाई कर देती है उसके बॉडीगार्ड्स को जो आते हैं वहाँ पे और डिसार्म करते हैं लेक्टर को। आगे चल के वो आदमी उसका गला काटने की कोशिश करता है क्योंकि लेक्टर के पास कुछ ऑप्शन नहीं होता खुद को बचाने के लिए, मगर तभी वहाँ पे बॉम्ब फट जाता है और लेक्टर वहाँ से भागता है। जब वो वापस अपने आंट के घर आता है तो वो रियलाइज करता है कि घर में कोई भी नहीं है। जब वो अंदर जाता है तब उसको उसी आदमी से फोन आता है जो बताता है कि उसने उसकी आंट को किडनैप कर लिया है और वो बोलता है कि वो अपने आंट को छुड़ाने वहाँ पर आए और डॉग टैग्स को लेकर आए। यहाँ पे उसको मालूम चल जाता है कि कौन से रेस्टोरेंट में एग्जैक्टली उसकी आंट को उन्होंने पकड़ के रखा हुआ है, क्योंकि जो चिड़िया की आवाज आती है वो उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है। यहाँ पे आगे चल के लेक्टर अपने आप को प्रिपेयर करता है रेस्टोरेंट में जाने का और अपने पीछे एक छोटा सा डैगर छुपा लेता है। यहाँ पे वो रेस्टोरेंट के ओनर को एक तरह से ट्रिक करता है ये बताने का कि वो ऑलरेडी उनके फैमिली होम को विजिट कर चुका है और वो जानता है कि वो एग्जैक्टली वो ओनर रहता कहाँ है। वो आगे बदले में बार्गेन करता है उस आदमी से कि वो उसकी आंट का लोकेशन बताए और वो उसको फोर्स करता है उसका लोकेशन बताने के लिए। वो वहाँ पे आगे चल के कन्फेस करता है कि उसकी आंट एक्चुअली में एक बोट पे है, जहाँ पे लेक्टर को मालूम चलता है कि शायद उसको ट्रिक करा गया है। वो आदमी आता है लेक्टर को मारने के लिए, मगर लेक्टर उससे ज्यादा तेज होता है और वो उसके थ्रोट में स्टैब कर देता है। आगे चल के लेक्टर उस बोट को लोकेट करके उसमें चढ़ जाता है और वहां चढ़ के वो गार्ड्स को लेक के अंदर फेंक देता है, अपनी आंट को बचाने के लिए जाता है। इसके बाद जब वो वॉक इन करता है अपनी आंट को फ्री करने के लिए, तो वो आदमी जो बोट का ओनर होता है वो उसको गोली मारता है पीछे से और आगे फिर से दोबारा वो आदमी उसकी आंट को मोलेस्ट करने लगता है, उसको ह्यूमिलिएट करने के लिए, क्योंकि उसको लग रहा होता है कि उसने लेक्टर को गोली मार दी है। बल्कि क्या होता है कि जो डैगर उसने छुपाया होता है उस पर गोली लगी होती है। तो अब जब वो आदमी उसकी आंट को ह्यूमिलिएट करना कंटिन्यू रखता है तो वो उसके दोनों पैर को स्लैश कर देता है, जिसकी वजह से वो हिल नहीं पा रहा होता। जिसके बाद वो अपनी आंट को फ्री करता है और उस आदमी से पूछता है कि बाकी सारे सोल्जर्स कहाँ पर हैं। यहाँ पे उसकी आंट बेग कर रही होती है लेक्टर को कि वो उस आदमी को नहीं मारे, मगर कन्फेशन के बीच में मालूम चलता है कि वो छह सोल्जर सिर्फ नहीं थे जिन्होंने उसकी बहन को खाया था, बल्कि उसको भी उन्होंने जबरदस्ती खिलाया था जब उसको आधा ही कॉन्शियसनेस बचा हुआ था। गुस्से में लेक्टर उस आदमी के चेस्ट पे एम काव करता है और उसकी आंट उसको रोक रही होती है सब कुछ करने से। तभी बोट का जो कैप्टन होता है वो नीचे आता है चेक करने के लिए, मगर उसकी आंट उसके थ्रोट में स्टैब कर देती है। अब जब उसको मालूम चल जाता है कि लेक्टर पूरा ही साइको हो गया है तो उसकी आंट चुपचाप वहां बोट से निकल जाती है। आगे चल के उसकी आंट उस इंस्पेक्टर से मिलती है और तभी बोट भी एक्सप्लोड कर जाता है। यहाँ पे उसकी आंट को बुरा लग रहा होता है कि शायद लेक्टर भी मर गया है, मगर मूवी के एंड में हमको दिखाया जाता है कि लेक्टर अपने आप को स्विम करके दूसरे साइड ऑफ द शोर पे ले गया है और वो जिंदा है और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.